जो हिंदू घर के बाहर पानी नहीं चीटते उनके साथ देखें क्या होता है। हिंदू धर्म में शास्त्रों का कहना है कि आज के modern लोगों ने घर के बाहर पानी चीटना तो बंधी कर दिया है। लेकिन ऐसा करने से उन्हों ने अपने पित्रों को नाराज कर दिया है और अपने लिए नर्की के दर्वा से खोल लिये है। आज के बढ़ते शहरी करण में लोग अपने पूर्वजों के परंपराओं पित्र धर्म शास्त को भूलते जा रहे हैं। उनका मानना है कि मृत्यों के बाद कोई जीवन नहीं होता। लेकिन अगर आप हिंग्यों है तो म्रित्यों के बाद के जीवन में आपको विश्वास करना ही होगा। क्योंकि हिंदु धर्म शास्त का मानना है कि आपके जो अपने खत्म हो गये हैं। वो आपके इर्दगिर्धी होते हैं, उनकी भी मौजूधी है और उनकी भी इच्छाय कोती है। कहें आपके सांथ जो भी पुरा हो रहा है वो आपके पित्रों के द्वारा दिये गए श्राप के अकारण तो नहीं हो रहा और अगर अभी तक कि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजे और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल भी न भूले ताकि हमारे वीडियो की आने वाली नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पहुचे तो चल ये वीडियो शुरू करते ह सफ़स्त करे निसार हमारे जो पूर्वच खत्म हो जाते हैं वह पित्र बंगर हमारे आसपास रहे लगते हैं और हमारे किये गये हर कारे पर उनकी नजर sensor हमारे साथ जो पुरान कहता है कि हमारे पित्र रात भर हमारे घर के बाहर अपनी त्रिक्ति का इंदिजार करते हैं लेकिन अगर कोई व्यक्ति सुभा उतकर घर के बाहर पानी नहीं चीपता तो पित्रों की पानी पीने की इच्छा अधुली रहे जाते हैं और हिंदु धर में पित्रों का नाराज होना काफी अश्रुब माना जाता है उस परिवार पर पित्र दोश लग जाता है घर में कभी भी परकत नहीं हो पाती घर की सुख समरिद्धी भी नाराज पित्रों की साथ ही घर से चली जाती है घर में तरह तरह की बिमारिया प्रवेश करने लगती है इसलिए अगर कभी जाने अन जाने में आपकी पित्र आप से रुष्ट हो जाएं, तो इस दौरान पे हमें कुछ ऐसे संकेत देते हैं, जिनसे यहाँ पना चलता है कि पित्र गण हमसे नाराज है या प्रसनिद है. तो आए जानते हैं, क्या है फित्रों के नाराज होने की संकेत? पहला है घर में हर समय लडाई जगड़े और मन मटाव रहना, दूसरा लगातार धन्हानी होना, तीसरा बनते काम विगण जाना, शौथा मेहनत के बावजूद भी कोई काम सफल नहीं हो पाना, पांच्वा परिवार की सीहत खराब रहना, छट्वा बार बार की से दुरगट न के शिकार होना। साथ वा संतार सु प्राप्ति ना होना, और शादी वे बाधायां। पित्रों को प्रसंद करने के अच्वूप उपाएं, घर की दक्षर पर्शिन डिवार पर पित्रों की हस्ति मुस्कुनाती तस्वीर लगता, सुभा उटते ही पित्रों को प्रणाम क करके उन्हें फूलों की माला चढाने से पित्र काफी प्रसण्न होते हैं एक पित्रों के खास दिन ere मिगरी जयनती और बरसी पर गरीब और जरुरत बंद्रों को दाख जरूर करें और ना कि किसी भी प्रकार का अंदर विश्वास मेलागा। पिंत्र दोश के बारे में आपकी क्या विचार हैं, हमें कमेंट बॉक्स पे अपने विचार ज़रूर शेयर कीजेगा। यह वीडियो कसंद आई हो तो वीडियो लाइक कीजेगा और वीडियो में कमेंट बॉक्स पे यह ज़रूर बताइएगा कि नेक्स्ट वीडियो आपको कौनसी टॉपिक पर जोगा। दोस्तों यह वीडियो के वन सेक्षी कुद्देशिस से आप सभी को पुरी जानकारी देने के लिए और आप सभी के एंटेटेमेंट के लिए बनाएगा। वीडियो को अन्हतर देखने के लिए आप सभी का धन्यवार को मलते हैं अगले वीडियों